हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं spelling test को। यह spelling test का पार्ट नाइन है। इससे पहले एट पार्ट हम दे चुके हैं। अगर आप, आप उन सभी पार्टों को नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ हमने spelling test के साथ साथ सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, आपके लिए adjective to noun, noun to adjective, previous year के क्वेश्चंस, फिजिक्स के, मैथ्स के, सभी के हमने डाले हैं, airforce, NDA, navy सभी बच्चों के लिए। अगर आप उसे अभी तक नहीं देखे हैं तो जाके उसे भी देख लीजिए। हमने NDA के लिए कंप्लीट कोर्स ऑफ केमिस्ट्री निकाला है, उसे भी आप देखिए, उसके लिए बच्चे का अच्छा रिस्पॉन्स है। अगर आप airforce के साथ साथ NDA की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप जाके उसे ज़रूर देखिए जाके प्लेलिस्ट से। तो चलिए अपने वीडियो की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको हम बताएंगे spelling test। आपको spelling test देने से पहले, सॉल्यूशंस को देखने से पहले आप अपने से ट्राई कीजिएगा, आप खुद से एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा स्पेलिंग को, ताकि आपका क्या हो, उससे स्पेलिंग अच्छा बने। सिर्फ आंसर देख लेने से spelling test कभी सही नहीं होता है, आपको खुद से एक बार ट्राई करना पड़ेगा, फिर सॉल्यूशंस को देखिएगा। और आपको बता दें बच्चे, यहाँ पे हम सभी मीनिंग के, सभी वर्ड्स के मीनिंग भी बताएंगे, हिंदी मीनिंग, ताकि आपको यह सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, पैसेज इन सभी में काम आएगा। तो चलिए, पहला क्वेश्चन है हमारा, find the correctly spelled word of millionaire. आपको मिलीनियर का करेक्ट स्पेल्ट वर्ड बताने हैं। वीडियो पॉज कर लीजिए और खुद से ट्राई कीजिए। तो चलिए बच्चे हम स्टार्ट करते हैं। बता दें आपको मिलीनियर का आपको करेक्ट स्पेल्ट वर्ड। मिलीनियर का स्पेलिंग में M I double L I O N A I R E होता है, ठीक है, M I double L I O N A I R E, ठीक है। मिलीनियर, मिलीनियर का मीनिंग होता है, मिलीनियर का मीनिंग होता है करोड़पति। मिलीनियर का मीनिंग क्या होता है? करोड़पति, यानी जिनके पास करोड़ रुपया हो, क्या हो, वो करोड़पति हो, उन्हें कहते हैं मिलीनियर। देखिए यहाँ पे गलती कहाँ होती है मिलीनियर के स्पेलिंग में, मिलीनियर के स्पेलिंग में गलती कहाँ होती है, इसका ऑप्शन नंबर डी क्या है, सही आंसर है। तो यहाँ पे स्पेलिंग होती है इस आर ई के जगह पे। बच्चे क्या करते हैं, मिलीनियर के स्पेलिंग में आर ई के जगह पे ई आर लिख देते हैं, जो कि क्या है, गलत है। आपको याद रखना है मिलीनियर के स्पेलिंग में आर ई की जगह पे ई आर नहीं होगा, क्या होगा, क्या होगा, आर ही होगा। क्या होगा, ई आर नहीं होगा, आर ई होगा। रे, आपको मिलीनियरे, मिलीनियरे याद रखिए, आप प्रोनाउंसिएशन से याद रख सकते हैं किसी स्पेलिंग को भी। मिलीनियरे पढ़ते हैं हम इसे मिलीनियर, लेकिन आप याद करने के लिए मिलीनियरे याद रखिए, उससे क्या होगा, आपको स्पेलिंग याद रहेगा। तो यहाँ पे आर ई होता है ना कि ई आर होता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट स्पेलिंग की। Find the correctly spelled word of psychology. क्या होता है साइकोलॉजी, साइकोलॉजिकल का बताना है यहाँ पे, किसका बताना है, साइकोलॉजिकल। तो चलिए हम बता दें आपको, साइकोलॉजिकल का स्पेलिंग होता है P S Y C H O L O G I C A L, psychological. देखिए यहाँ पे क्या होता है बच्चे, साइकोलॉजिकल के स्पेलिंग में गलतियाँ कहाँ होती है, साइकोलॉजिकल के स्पेलिंग में गलतियाँ, बच्चे इतना स्पेलिंग को सही लिखते हैं, गलती यहाँ पे हो जाती है। बच्चे क्या करते हैं, पी को क्या करते हैं, छोड़ देते हैं, क्या करते हैं, छोड़ देते हैं, लेफ्ट, क्या करते हैं, पी को छोड़ देते हैं।
देखिए पी क्या होता है, वो एक्चुअल में साइलेंट होता है। पी क्या होता है यहाँ पे, साइलेंट होता है। पी साइलेंट होता है। आपको प्रोनाउंसिएशन में साइकोलॉजिकल ही पढ़ते हैं, लेकिन लिखते समय हम पी साइकोलॉजिकल लिखते हैं। याद रखिए इस बात को, लिखते समय हम पी साइकोलॉजिकल लिखते हैं। ऑप्शन नंबर बी क्या है, इसका सही आंसर है। साइकोलॉजिकल का मीनिंग क्या होता है, साइकोलॉजिकल का मीनिंग होता है बच्चे मनोवैज्ञानिक। क्या होता है, मनोवैज्ञानिक, जो मन की बात करे, मन की बातों को जाने, क्या हो, मनोवैज्ञानिक। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। Find the correctly spelled word. किसका किसका बताना है आपको, बताना है इन सभी ऑप्शंस में से जो भी करेक्ट स्पेल्ट वर्ड है उसको आपको यहाँ पे ऑप्शन को चुनना है। तो चलिए हम बताते हैं आपको, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए क्या है, सही है। यहाँ एफिशिएंट का जो स्पेलिंग है ये क्या है आपका सही दिया गया हुआ है। इफिशियंट, इफिशियंट का मतलब होता है बच्चे कुशल। क्या होता है, कुशल। कुशल क्या होता है, कुशल, यानी कुशल मंगल, अच्छा रहना, ठीक है। चलिए एफिशिएंट के स्पेलिंग में गलतियां कहाँ होती है इसे आपको बताएं। तो एफिशिएंट के स्पेलिंग में आई के जगह पे गलतियां होती है, बच्चे आई की जगह पे ई लिख देते हैं, जो कि क्या है, गलत है। याद रखना है आपको, आई की जगह पे ई नहीं लिखना है, क्या लिखना है, आई ही लिखने देना है। इस इफिशियंट लिखना है, क्या लिखना है, E double F I C I E N T, ना कि ई लगा देना है आई के जगह पे। चलिए ये क्या है आपके, इसमें जो जो मिस्टेक्स होते हैं हम आपको वो भी बताते चल रहे हैं मीनिंग के साथ साथ, ताकि आप वही गलती एग्जाम में ना करें। फॉरेन क्या होता है, फॉरेन, देखिए बोलते हैं इसे फॉरेन, लेकिन आप याद रखने के लिए इसे फॉरेजिन याद रखें। Foreign, F O R E I G N, F O R E I G N. Foreign मतलब होता है विदेशी, फॉरेन मतलब होता है विदेश, सॉरी फॉरेजिन मतलब क्या होता है, विदेश होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए क्या है, सही है। यहाँ पे आपको बता दें कि गलती क्या, क्या करते हैं बच्चे, यहाँ पे फॉरेजिन में क्या करते हैं, F O R E G I N कर देते हैं। क्या करते हैं, F O R E G I N, जो कि क्या है, गलत हो जाता है आपका। फॉरेजिन में, फॉरेजिन में जी I N नहीं, क्या होगा, आई जी एन होगा। क्या होगा, आई जी एन होगा। चलिए नेक्स्ट मीनिंग की बात करते हैं। Find the correct spelled word ominous. क्या आता है, ओमनियस का क्या बताना है, ओमनियस का, ओमनियस का स्पेलिंग आपको बताने हैं। तो यहाँ पे क्या है आपका बच्चे, यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी क्या है, सही है। O M I N O U S क्या होता है, ओमनियस। पढ़ते हैं ओमनियस और लिखते हैं क्या है, ओमिनस। क्या होता है, ominous, O M I N O U S. Ominous का मीनिंग होता है अमंगल। क्या होता है, अमंगल। क्या हो, जो मंगल नहीं हो, जो हितकारी नहीं हो, बेकार हो, ठीक है। तो चलिए आपको बता दें कि गलती कहाँ करते हैं बच्चे इस जगह पे। यहाँ पे ओमनियस के स्पेलिंग में बच्चे क्या करते हैं, O M I N E डाल देते हैं। क्या होता है, ई डाल देते हैं, जो कि आपका क्या होता है, गलत हो जाता है। ओ एम के बाद ई नहीं डालना है, ओ एम के बाद O M I N O U S करना है, ठीक है। एन के बाद ई यहाँ पे नहीं डालना है, ठीक है। याद रखिए एन के बाद ई नहीं आएगा ओमनियस में। तो ओमिनस याद रखिए, O M I N O U S, ominous, O M I N O U S, ominous मतलब अमंगल। देखिए हम इतना बार इसके लिए बोलते हैं ताकि आपको याद हो जाए। जितना बार हम बोलेंगे, जितना बार सुनिएगा उससे भी याद होता है बच्चे को। प्रैक्टिस करने से, लिखने से बार बार उससे भी याद होता है, यूज करने से वर्ड का इससे भी याद होता है। जितना बोल के पढ़िएगा वर्ड को उतना ज़्यादा याद रहेगा। तो चलिए बच्चे, ये कुछ करेक्ट स्पेल थे।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, यहाँ से कुछ भी नॉलेज गेन हुआ होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, प्लीज़ हमें जरूर सपोर्ट कीजिए ताकि हम आपके लिए और अच्छे अच्छे कंटेंट ला सके, ठीक है। Thanks for watching my video. फिर मिलेंगे छोटी साथ, तब तक के लिए बाय बाय।